क्या आप भी करेले की सब्ज़ी बनाते हैं तो कड़वी बन जाती है या फिर कुरकुरी नहीं बनती? तो आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि हमारी सब्ज़ी कुरकुरी भी बनेगी, साथ में कड़वी भी नहीं लगेगी। बहुत ही शानदार और अच्छी ट्रिक है और बहुत ही नए तरीके से मैंने इसको बनाया है। यकीनन फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर करेले ले लेने हैं। करेले को अच्छे से पानी से वॉश कर लीजिएगा पहले और उसके बाद एक कपड़े की सहायता से इसको अच्छे से पोंछ कर सुखा लीजिएगा, यानी कि इसके ऊपर पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अब हम इसको कट करेंगे। तो यहाँ पर अगर आपके करेले थोड़े बड़ी साइज़ के हैं तो आप इसके तीन भाग कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको दो भागों में डिवाइड करूँगी। तो सबसे पहले इसके साइड हटा लीजिए और ऊपर से इसको जो है पीलर की सहायता से छील लीजिए। ऊपर वाले जो इस तरीके से हमें इसको छीलना ज़रूरी है क्योंकि ऊपर वाला खुरचन जो रहता है उसके अंदर कड़वापन बहुत ज़्यादा होता है। तो सबसे पहले इसको अच्छे से छीलना ज़रूरी है। इस तरीके से बीज से इसको काट लीजिए। आप चाहें तो इसके अंदर जो बीज हैं उनको आप अलग कर सकते हैं अगर आपको नहीं पसंद है, लेकिन मैं इसको रहने दूँगी क्योंकि बीज जो होते हैं थोड़े से क्रंची होते हैं, जिसकी वजह से सब्जी के अंदर थोड़ा कुरकुरापन अच्छा आता है। तो इस तरीके से अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसको हटा सकते हैं। इस तरीके से आप इसको लंबाई की शेप में काट लीजिए, पतले पतले काटने, ज़्यादा मोटे नहीं काटने हैं। तो इस तरीके से हमें जो है लंबे लंबे चिप्स इसके इस तरीके से चिप्स की शेप में इसको लंबा लंबा काट लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसी तरीके से हमें सारे के सारे करेले को इस तरीके से कट कर कर तैयार कर लेना है। तो एक बाउल के अंदर हमने इसको निकाल दिया है और अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डालेंगे, जिससे कि करेले जो हैं पानी छोड़ेंगे और जो पानी है हमें इसको निकालना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देनी है एक चम्मच और साथ में यहाँ पर नमक डाल देना एक चम्मच। तो अब जो है हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से, जिससे कि जो हल्दी और नमक है उसकी कोटिंग सारी करेले के ऊपर आ जाए और जिससे कि करेले जो है अपना कड़वा पानी निकाल दें। तो इस तरीके से हमें जो है इसको इस तरीके से अच्छे से चलाकर छोड़ देना है, यानी कि 10 मिनट तक हमें इसको ढककर इसी तरीके से रहने देना है। अगर आपके पास थोड़ा कम टाइम है तो आप इसको 5 मिनट या 3 मिनट भी छोड़ सकते हैं, तो भी ये अपना काम कर लेगा। अब इसको 10 मिनट छोड़ने के बाद हम इसको अच्छे से एक बार चम्मच की सहायता से चला लेते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, देखिए अच्छे से इसको चला लेना है और उसके बाद हम इसका पानी निकाल देते हैं, जिससे कि जो करेले हैं उसके अंदर ज़्यादा कड़वा नहीं लगे और करेले की सब्ज़ी हमारी हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, इसीलिए हमें इसको नॉर्मली एक हफ्ते में एक बार तो इस्तेमाल करना ही चाहिए। तो नॉर्मल करेले बहुत कम लोग पसंद करते हैं क्योंकि इसके अंदर कड़वापन होता है। तो आज हम इस तरीके से इसको बनाएंगे तो बिल्कुल भी सब्ज़ी कड़वी नहीं लगेगी। अब इसको हाथों की सहायता से या फिर इस तरीके से कपड़े में इस तरीके से डालकर इसका जो पानी है वो आप निकाल दीजिए।
तो इस तरीके से इसको घुमाते हुए, दबाते हुए सारा का सारा इसका कड़वा पानी आप निकाल दीजिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए कड़वा पानी इसका जो है निकल कर आ चुका है। नमक की वजह से इसका जो कड़वापन है वो थोड़ा निकल जाता है। अब इसको एक प्लेट के अंदर इस तरीके से फैलाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं, तब तक आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो चलिए फिर चलते हैं गैस की तरफ। और अभी यहाँ पर गैस पर हमें यहाँ पर दो चम्मच मूंगफली डाल देनी है, कच्ची मूंगफली है, और इसको जो है हल्का सा रोस्ट करना है। जब ये हल्के से रोस्ट हो जाए उसके बाद इसके अंदर साबुत धनिया डालना है एक चम्मच। अब इसको भी अच्छे से रोस्ट करना है। जब इसके अंदर हल्की हल्की महक आने लग जाए और आपको पता चले कि धनिया जो है अच्छे से भुनने लगा है और जो मूंगफली है वो भी अच्छे से भुनने लगी है, उसके बाद हम इसके अंदर दूसरे मसाले डालेंगे। तो ये जब अच्छे से भुन जाए और सीख जाए मूंगफली भी, उसके बाद हम यहाँ पर एक चक्रफूल डाल देते हैं। साथ में एक बड़ी इलायची या फिर छोटी इलायची इलायची डाल सकते हैं, एक लौंग, एक बड़ी दालचीनी का टुकड़ा और साथ में यहाँ पर दो साबुत लाल मिर्च हमने यहाँ पर डाल दी हैं। इसको भी अच्छे से रोस्ट कर लेना है जब तक कि इसके अंदर अच्छी से खुशबू नहीं आने लग जाती। अच्छे से जब ये खुशबू आने लग जाए और ये जो मसाले हैं अच्छे से सीख जाए, उसके बाद आप गैस को बंद कर दीजिए और साथ में यहाँ पर एक चम्मच सफ़ेद वाले तिल डाल दीजिए। अब इसको बंद गैस में ही चलाना है। तिल जो है कड़वे हो जाते हैं और जल जाते हैं, इसीलिए हमें इसको गर्म कढ़ाई में एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। उसके बाद एक प्लेट के अंदर आप इसको निकाल दीजिए और मसालों को पूरी तरीके से ठंडा होने दीजिए। मसाले ठंडे होने के बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो मसाले पूरी तरीके से ठंडे हो चुके हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और अभी यहाँ पर एक ग्राइंडिंग का जार लेंगे छोटा वाला, और इसके अंदर हमें सारे के सारे मसाले इसके अंदर डाल देने हैं। साबुत लाल मिर्च के इस तरीके से हमें जो है डंठल तोड़ लेने हैं। तो इस तरीके से आप इसके डंठल तोड़ दीजिए। और अब हम इसके अंदर डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर, साथ में एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देते हैं, जिससे कि मसाले का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। और इसको हमें जो है दरदरा पीस लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए मैंने इसको मोटा मोटा ही पीसा, ज़्यादा एकदम बारीक फाइन पाउडर नहीं करना है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दीजिए। तेल को थोड़ा गर्म होने दीजिए और गर्म होने के बाद इसके अंदर आप करेले डाल दीजिए। तो इस तरीके से हमें जो है करेले इसके अंदर डाल देने हैं। दोस्तों आज का वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो इसको लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। साथ में चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और ऐसे ही नए नए अच्छे अच्छे रेसिपीज़ आपको देखने को मिले। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं करेले को अच्छे से भून लेना है और इस तरीके से भूनते हुए ये थोड़े से क्रंची हो चुके हैं। जब ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, यानी कि हमें पहले तो हाई फ्लेम पर इसको थोड़ी देर चलाना है, उसके बाद आप गैस को मीडियम कर दीजिए और मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसको क्रिस्पी होने दीजिए। उसके बाद आप इसको निकाल कर एक प्लेट में रख दीजिए। साथ में उसी कढ़ाई में हमें यहाँ पर थोड़ा सा तेल डालना है, साथ में एक चम्मच हमें यहाँ पर जीरा डाल देना है। जीरा डालने के बाद दो बड़े प्याज हमें ले लिए, इसको लंबाई में हमने काट लिया है।
और इसको अच्छे से भुनना है जब तक कि इसका कलर हल्का सा गुलाबी नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, ये देखिए प्याज हमारे अच्छे से भून चुकी हैं। अब हम जो मसाला हमने तैयार किया था वो इसके अंदर हम डाल देते हैं। तो मसाला जब भी आप इसके अंदर डालेंगे तो यकीनन इस सब्ज़ी के अंदर बहुत ही कमाल की खुशबू आती है। मैंने खुद इसको बनाया था और ये मुझे बहुत ही पसंद आए। उसके बाद मैंने इसको दूसरी बार बनाकर आपके साथ शेयर किया है। अब हम इसके अंदर अमचूर पाउडर डाल देते हैं एक बड़ी चम्मच, और साथ में ही आधा चम्मच हमने यहाँ पर चाट मसाला डाल देना है और एक चम्मच हमें यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल देना है। अब इसको अच्छे से लगातार चलाते रहिए और एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको भून लीजिए। अच्छे से इसको चलाना है और जब मसाला हल्का सा ड्राई होने लगे, आपको दिखने लग जाएगा। जब ये थोड़ा ड्राई होने लग जाए उसके बाद इसके अंदर आप करेले डाल दीजिए। गैस को मीडियम रखिएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। मसाले जले नहीं, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। करेले को अच्छे से मिक्स कीजिए इस तरीके से और थोड़ी देर इसको लगातार चलाते रहिए। नमक यहाँ पर कम ही डालना है, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक और डाला है और नमक हमने पहले करेले के अंदर भी डाला हुआ है, इसीलिए आप हिसाब से ही डालिएगा, नहीं तो सब्जी जो है थोड़ी सी खारी हो जाएगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, देखिए अच्छे से जब ये सात मिनट हो जाए उसके बाद थो, थोड़ी सी इसके अंदर चीनी डाल देंगे और या फिर आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं और अमचूर पाउडर की जगह पर आप नींबू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसको दो मिनट अच्छे से हाई फ्लेम पर पका लीजिए। बीच बीच में इसको चलाते रहिए और अच्छे से इसको कुक कर लीजिए। सब्जी जले नहीं, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। जब ये अच्छे से कुक हो जाए उसके बाद आप गैस को बंद कर दीजिए और उसको उतार लीजिए। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सब्जी कुरकुरे करेले की सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस और टेस्टी लगती हैं। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीनन आपको बहुत ही पसंद आएगी। मैंने पहले भी एक बार करेले की नए तरीके की रेसिपी बनाकर आपके साथ शेयर की थी, वो भी अब मेरे को बहुत ही पसंद आई थी, तो मैंने सोचा आपके साथ उसको शेयर किया जाए। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप इसको बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। जय श्री कृष्णा।